हेलो फ्रेंड्स, मैं जय आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vishesh gyan में। फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको Tally Prime में जो बताने जा रहा हूं, ये एक व्यूअर का क्वेश्चन था जो उन्होंने मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछा था। उन्होंने मुझसे दो क्वेश्चन पूछे थे, तो उसी क्वेश्चंस के आंसर मैं इस video में दूंगा। और ये जो क्वेश्चन उन्होंने पूछा था ये बहुत इंपॉर्टेंट है और सभी लोगों के लिए यूजफुल है। जो भी लोग tally यूज करते हैं सभी के लिए यूजफुल है। तो प्लीज इस video को लास्ट तक देखिएगा, बहुत छोटी सी video है। तो देखिए, मेरे जो व्यूअर थे उनका क्या क्वेश्चन था। उनका क्वेश्चन ये था कि सर, जैसे हम लोग जो स्टॉक्स वगैरह सेल करते हैं और कई बार जो हमारे स्टॉक्स हैं वो जीरो हो जाते हैं, कुछ स्टॉक्स ऐसे भी होते हैं कि हमने पूरा ही सेल कर दिया, तो जब हम stock summary में जाते हैं तो हमें वहां पर वो स्टॉक रिफ्लेक्ट नहीं होता है। पहला सवाल ये था। दूसरा सवाल जो है वो इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे पहले ये जो एक बहुत ईजी सवाल है इसका जवाब मैं दे दूं। आप अभी देख सकते हैं मैं गेटवे ऑफ tally पर हूं, अभी मैं stock summary में जाऊंगा तो इसमें से आप देखिए ये जो टाई है बिक चुकी है पूरी, यानी इसकी जो वैल्यू है क्लोजिंग स्टॉक जो है वो जीरो हो चुका है। तो उनका यही क्वेश्चन था कि अगर कोई स्टॉक पूरा बिक जाता है तो जब मैं stock summary में जाकर चेक करता हूं तो मुझे वो रिफ्लेक्ट नहीं होता है, तो ये कैसे रिफ्लेक्ट होगा। आप एफ ट्वेल्व कॉन्फ़िग में जाएंगे और यहां पर एक ऑप्शन होता है stock items with zero quantity और बैलेंस। इस ऑप्शन को आप यस कर देंगे तो ही आपको जो स्टॉक जीरो हो चुके हैं वो भी रिफ्लेक्ट होंगे stock summary के अंदर। अगर हम इसे नो कर देंगे और कंट्रोल ए से सेव कर देंगे तो जो भी आपको स्टॉक जीरो हो चुके हैं वो आपको stock summary में रिफ्लेक्ट नहीं होंगे। पहला सवाल खत्म। अब दूसरा सवाल सुनिए। वापस से हम आ चुके हैं stock summary के अंदर और यहां पर हमें इसे क्या कर देना है, वापस से एक्टिवेट कर देना है, ठीक है। अब उनका दूसरा सवाल यह था कि सर अगर मुझे सिर्फ ये चेक करना है stock summary में जाकर कि मेरे जीरो जो हो चुके हैं स्टॉक वो कौन-कौन से हैं। जैसे मानकर चलिए आपके पास हजार आइटम है और अभी आपको ऑर्डर लगाना है कि जो स्टॉक्स आपके खत्म हो चुके हैं उनका ऑर्डर लगाना है। तो अगर आप ये जो ऑप्शन मैंने पहले बताया यस करने के लिए, जिससे आपको जीरो स्टॉक्स भी रिफ्लेक्ट होंगे stock summary में, ये अगर आप ऑन भी कर देंगे तो भी तो आपको छांटना पड़ेगा ना stock summary में आकर कि कौन कौन सा स्टॉक मेरा जीरो हो चुका है, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि stock summary में जितने भी स्टॉक आइटम है उसमें से सिर्फ जो जीरो हो चुके हैं सिर्फ वो मुझे दिखें, ताकि जिसका भी मुझे ऑर्डर लगाना है मैं लगा पाऊं, तो ये कैसे होगा। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको एफ ट्वेल्व कॉन्फ़िग में इस ऑप्शन को यस रखना है, ये याद रखिएगा। उसके बाद अगर आपका stock summary में इस तरीके से ऑप्शंस है कि आपने ग्रुप वाइज भी बना के रखा है और बिना ग्रुप वाइज भी बना के रखा है। जैसे देखिए ये स्टॉक्स जो मेरे हैं जीन्स, शर्ट, सॉक्स, टाई, ये बिना ग्रुप के हैं। ये जब मैंने स्टॉक आइटम बनाया था तो वहां पर जो अंडर करके ऑप्शन आता है प्राइमरी, वहां पर मैंने ग्रुप नहीं बनाया था, प्राइमरी रहने दिया था।
और फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ स्टॉक्स आपको दिख रहे हैं जिनके ग्रुप बने हुए हैं, जैसे ये शॉर्ट्स और टी शर्ट्स के ग्रुप बने हुए हैं। आप अंदर जाके देखेंगे तो इसके अंदर स्टॉक आइटम है, ठीक है। अगर आप इस तरीके से बनाते हैं अपने स्टॉक्स आइटम को, तो सबसे पहले तो मैंने बता दिया कि एफ ट्वेल्व में आपको वो ऑप्शन यस रखना है जिससे कि जो जीरो हो चुका है स्टॉक वो भी रिफ्लेक्ट हो, पहली बात। दूसरी बात, आपको यहाँ पर क्या करना है, स्टॉक आइटम वाइज ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है, तो जितने भी स्टॉक्स होंगे जो ग्रुप के अंदर भी होंगे वो बाहर आ जाएंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अप्लाई फिल्टर है, इस पर जाने के बाद यहाँ पर एडवांस फिल्टर है, इसे चूज करना है। इसके बाद यहाँ पर क्या करना है, स्टॉक आइटम लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो एनी फील्ड है यहाँ पर आपको क्लोजिंग स्टॉक लेना है, क्लोजिंग क्वांटिटी क्या लेना है, क्लोजिंग क्वांटिटी, और यहाँ पर लेना है आपको एस जीरो, ठीक है, एंड ऑफ लिस्ट कर देना है। आपके जितने भी स्टॉक जीरो हो चुके होंगे वो आपको यहाँ पर रिफ्लेक्ट होंगे। तो ये कितना इजी हो जाएगा कि आपके पास हज़ार दो हज़ार आइटम है और आप सिर्फ ये पता लगाना चाहते हैं कि कौन सा स्टॉक मेरा जीरो हो चुका है, तो उस सिचुएशन में आपको वो सारे स्टॉक रिफ्लेक्ट होंगे और आप अपना जो ऑर्डर है वो ईजिली लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको आ, ये जो भी मैंने जानकारी दी अच्छी लगी होगी और मेरे हिसाब से ये सभी के लिए यूजफुल है, ठीक है। फ्रेंड्स ये सारी सेटिंग करने के बाद अगर आप इसे सेव रखना चाहते हैं कि ताकि आपको बार बार ये सारी सेटिंग ना करनी पड़े, तो आप क्या करेंगे, तो देखिए जैसे ही आपने ये विंडो ले आए आप, मतलब ये सेटिंग कर ली आपने, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेव व्यू दिखेगा, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नाम टाइप कर लेना है, जैसे मान लीजिए जीरो स्टॉक या कुछ भी इस तरीके से आपको जो अच्छा लगे वो नाम टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर set this as default view for the report अगर आप करेंगे यस, तो क्या हो जाएगा, यही आपके लिए डिफॉल्ट हो जाएगा, यानी कि जैसे ही आप stock summary ओपन करेंगे तो आपको वही स्टॉक्स रिफ्लेक्ट होंगे जो जीरो हो चुके हैं। तो आपको ऐसा तो चेक करना नहीं है, मतलब इस तरीके से तो आपको सेटिंग नहीं करनी है क्योंकि फिर बाकी स्टॉक्स कैसे रिफ्लेक्ट होंगे, तो ये काम नहीं करना है। ये कुछ कंडीशंस में जहां पर आपको इस तरीके से चेक करना हो तो आप कर सकते हैं, वापस आकर अगर इस पर आप वापस से इसे नो कर देंगे तो भी हो जाएगा। जैसे मानकर चलिए मैं इसे यस करता हूं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, मैंने ऑलरेडी किया हुआ था इसीलिए ओवरराइड आ रहा था। मैं बाहर आया, stock summary में आया, अब मुझे क्या रिफ्लेक्ट हो रहा है आप देख सकते हैं, क्या रिफ्लेक्ट हो रहा है, मुझे रिफ्लेक्ट हो रहा है वो आइटम जो कि जीरो है, ठीक है। अब मुझे इसे वापस से हटाना है, सेव व्यू में मैं जाऊंगा और इसे नो कर दूंगा, ठीक है। अब मानकर चलिए मुझे इस तरीके से नहीं करना है कि जब मैं stock summary खोलूं तो वहां पर सिर्फ जीरो वाले आइटम दिखे। मुझे क्या करना है, मुझे इसकी एक सेटिंग करके रख देनी है कि जब भी मैं चाहूं तो एक क्लिक के अंदर खोल दूं, मुझे इतनी सेटिंग करने की जरूरत न पड़े। तो ये जो शो एडिशनल कॉन्फ़िग है इसमें यस करूंगा। यस करने के बाद अगर मुझे सारी कंपनी के लिए यही करना है तो ऑल कंपनी रहने दूंगा, नहीं तो सिर्फ दिस कंपनी चूज करूंगा। और यहाँ पर save the master select to open the report इसे यस कर दूंगा और फिर इसे सेव कर दूंगा। जैसे ही सेव करूंगा तो उसके बाद आप देखिए क्या होगा। मैं यहाँ पर बाहर आता हूँ, एक मिनट में इसे पहले यहाँ से चेंज कर देता हूँ। नो किया मैंने, बाहर गया, वापस आया, नॉर्मल हो गया। अब यहाँ पर क्या करना है मुझे, यहाँ पर चेंज व्यू है, चेंज व्यू है, जो भी मैंने वहां पर सेव किया, जो भी मैंने आपको दिखाया, क्या दिखाया, सेव व्यू में जाके नाम टाइप करके एडिशनल कॉन्फ़िग में जाकर जो एक ऑप्शन यस करने के लिए दिखा है वो आप जब यस कर देंगे, उसके बाद आपके पास ये सेव्ड व्यू करके ऑप्शन आएगा और यहाँ पर जो आपने बना के रखा है, जिस नाम से आपने बना के रखा है रिपोर्ट, वो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको सामने में वो रिपोर्ट दिखाई देने लग जाएगी। यानी बार बार आपको सेटिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरीके से अगर कोई और भी सेटिंग करें तो आप इस तरीके से सेव कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ये गो टू में भी रिफ्लेक्ट होगा, गो टू में भी आएंगे, यहाँ पर आप टाइप भी कर सकते हैं या आपको ऊपर ऊपर में भी दिखेगा। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो भी आपको दिखने लगेगा। जैसे मानकर चलिए आप बाहर हैं, यहाँ पर हैं और यहाँ पर रहते हुए देखना चाहते हैं तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। I hope friends आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और यूजफुल लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you friends for watching my video.